Welcome dear student, welcome. एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का राइस स्मार्ट के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और आज की क्लास में हम लोग बहुत बेहतरीन टॉप थर्टी क्वेश्चंस करेंगे। ये वो क्वेश्चंस होंगे जो डेफिनेटली आपको एग्जामिनेशन में बहुत काम आने वाले हैं CHSL mains में। सो वे सभी लोग जो यहाँ पे मेरे साथ जुड़ चुके हैं फटाफट से कमेंट करें। Very very welcome once again, आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं एक बार फिर से राइस स्मार्ट के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और बहुत बेहतरीन सेशन होने वाला है डियर, हम लोग बहुत शानदार क्वेश्चंस करने वाले हैं यहाँ पर। यहाँ पे हम लोग बहुत बेहतरीन 25-30 क्वेश्चंस करेंगे आज। सो वे सभी लोग जो सेशन में यहाँ पर जुड़ चुके हैं जल्दी से फटाफट से कमेंट करें। और अभी, अभी तक अगर आपने इस ऐप को अपने मोबाइल में इंस्टॉल नहीं किया है तो तुरंत इंस्टॉल करें। अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में जाकर लिखें RICE Smart Hindi ऐप, तो आपके पास ऑप्शन आएगा, आप उसे डाउनलोड कीजिए, फिर इंस्टॉल कीजिए या फिर स्कैनर को स्कैन कीजिए। इंस्टॉल करने के बाद आप यहां पे कंप्लीट एसएससी का बैच ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें आपको डेली थ्री आवर्स की live class, study material, daily class test, weekly test, monthly test, semester test, plus doubt clearing sessions भी होंगे और प्लस आपके वीडियोस भी आपको दिए जाएंगे, जेनरिक टॉपिक वाइज वीडियोस जो कि आपके फाउंडेशन को बेहतर कर देंगे। जब फाउंडेशन अच्छा होगा तो कोई भी लाइव क्लास करोगे, कोई भी आ, क्लास करोगे तो बेहतर रिजल्ट मिलेगा, आप ज़्यादा अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाएंगे। तो यहाँ बहुत अच्छा ऑप्शन है। अगर इस बैच को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो आप मेरा कोड यूज कर सकते हैं। मेरा कोड है ए एम फाइव हंड्रेड, इसको यूज करेंगे तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर बहुत फायदा मिलेगा। You can get a benefit, है ना। ये मेरी तरफ से आप लोगों को गिफ्ट है डियर। सो बहुत अच्छा ऑप्शन है, don't miss it, है ना। और ये शेड्यूल है हमारा यूट्यूब का, इसके हिसाब से आप अपनी क्लासेस प्लान आउट कर सकते हैं। सुबह आठ बजे से लेकर रात को साढ़े नौ से दस ग्यारह बजे तक सेशन कंटिन्यू होता है। पूरे सब्जेक्ट यहाँ पे कवर अप हो रहे हैं, हर चीज यहाँ पे कवर अप हो रही है। So don't miss a chance, है ना। कंटिन्यू आप क्लासेस हैं आपके लिए यहाँ पर बेहतरीन टीचर्स द्वारा। So don't miss a chance, है ना। बहुत अच्छा ऑप्शन है सभी बच्चों के लिए। और मेरा नाम अजय कुमार मिश्रा है और मुझे यहाँ पर ट्वेल्व प्लस ईयर का एक्सपीरियंस है जो कि मैं आपसे शेयर करूंगा क्वेश्चंस के माध्यम से। सो वे सभी लोग जो सेशन में यहाँ पर जुड़ चुके हैं फटाफट से कमेंट करें। Are you ready? जल्दी से एक बार रेडी वर्ड लिख दो चैट में ताकि हम सेशन को जल्दी से स्टार्ट कर सकें। सो क्या आप सभी लोग रेडी हैं, तैयार हैं सेशन के लिए? ओके, सो स्टार्ट करते हैं सेशन। ये रहा क्लास का पहला क्वेश्चन और टाइमर मैंने स्टार्ट कर दिया। फटाफट से इस क्वेश्चन को सॉल्व करें। जैसे एक लैंग्वेज में हमने यहां पर एक लैंग्वेज में हमने मेथड को ये लिखा है, सेफ्टी को ये लिखा है, तो येलो को क्या लिखेंगे एक बार मैं लिख देता हूं ताकि मैं आपको एक्सप्लेन कर सकूं अच्छे से। मेथड को हमने यहां पर लिखा है O I Z P Y P, ठीक है, क्लियर है डियर, है ना। वैसे ही मैं अब आपसे येलो का मतलब पूछ रहा हूं, जल्दी से बताइए डियर, मुझे फटाफट से बताइए। आई होप सभी लोग बता सकते हैं। अच्छा, समय यहाँ पे समाप्त हो चुका है। ध्यान से अगर आप देखेंगे डियर तो इसका प्लेस वैल्यू 13, इसका 5, इसका 20, इसका 8, इसका 15 और इसका 4, ठीक है। इसका प्लेस वैल्यू हमारा 15, इसका 9, इसका 26, इसका 16, इसका 25 और इसका 16। अगर ध्यान से नोटिस करो तो 13 और 2 15 होता है, 4 5 और 4 9 होता है, है ना, 20 और 6 26 होता है, 8 और 8 16 होता है, 15 और 10 25 होता है और 4 और 12 16 होता है। तो ये हमारा इंक्रीज हो रहा है 2 4 6 8 10 के फॉर्मेट में बढ़ रहा है। तो वही चीज यहां भी होगी, पहले प्लस टू करेंगे, फिर प्लस फोर करेंगे, फिर प्लस सिक्स करेंगे, फिर प्लस एट करेंगे, फिर प्लस टेन करेंगे और फिर प्लस ट्वेल्व करेंगे, है ना। तो बताइए y में 2 जोड़ेंगे तो y के बाद z और z के बाद a आएगा, तो पक्का यहाँ पे a आना चाहिए, है ना। E में अगर 4 जोड़ेंगे तो 100% I आएगा, है ना। आगे L में 12 में 6 जोड़ेंगे 18 मतलब R हो जाएगा, है ना। अच्छा, अट-, आ, अगर 12 में 8 जोड़ेंगे तो 20 मतलब T हो जाएगा, 15 में 10 जोड़ेंगे तो 25 मतलब Y हो जाएगा, और W में अगर 12 जोड़ेंगे मतलब 23 प्लस 12 करेंगे तो 100% ये 35 आएगा, और 35 जो है वो 26 से बड़ा है तो 26 माइनस कर दो, दैट इज 9 आएगा, और 9 का मतलब यहां पर आई आना चाहिए। So this is my answer A I, है ना, this is my answer A I R T Y I, A I R T Y I, yes D is your correct answer. तो क्या आपको ये क्वेश्चन क्लियर हुआ, लॉजिक समझ में आया? क्या लॉजिक था? प्लस टू किया, फिर प्लस फोर किया, फिर प्लस सिक्स किया, फिर प्लस एट किया, फिर प्लस टेन किया, फिर प्लस ट्वेल्व किया। जोड़ने के बाद अगर लेटर्स की जो प्ले मतलब टोटल जो वैल्यू आ रही है अगर वो 26 से बड़ी हो गई तो 26 से माइनस करके हम वो लेटर्स लिख सकते हैं डियर। तो क्या आपको समझ में आया मेरा ये लॉजिक, ये मेथड? फटाफट से बताइए। Everyone got the clarity. First question बहुत अच्छा क्वेश्चन था, क्या सभी को क्लियर हुआ? ऐसे ही कुछ क्वेश्चंस एग्जामिनेशन हॉल में आते हैं तो आपको प्लेस वैल्यू याद रखनी है। अगर प्लेस वैल्यू याद होगी तो आप ऐसे क्वेश्चंस को चंद सेकंड्स में कर सकते हैं एग्जामिनेशन हॉल में। तो मेन होता है प्लेस वैल्यू, अगर वो किसी को याद है तो कोई भी क्वेश्चन कर सकता है डियर। ओके, सो फटाफट से बताइए ये जो डायग्राम दिख रहा है वो इन चार में से किसका पार्ट है? फटाफट से बताओ डियर, समय स्टार्ट कर दिया डियर।
समय समाप्त होने वाला है, फटाफट से आंसर दीजिए डियर। बहुत इजी क्वेश्चन है। अगर मैं ध्यान से नोटिस करूं तो ये जो डायग्राम मुझे दिख रहा है ये एज इट इज कहाँ फिट हो सकता है। ध्यान से अगर नोटिस करूं तो मुझे एक तरीके से इस शेप की यहाँ पर ज़रूरत थी। ये देखिए जरा ध्यान से अगर आप नोटिस करेंगे, ये शेप की हमें ज़रूरत थी, ऐसे शेप की हमें ज़रूरत थी 100%। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो यस डी ऑप्शन होगा। D is a correct answer. ये गैप और ये गैप मुझे चाहिए था और वो यहाँ पर मिल रहा है। बाकी सब चीजें मुझे जो रिक्वायर्ड थी वो यहाँ पर दिख रहा है। सो यस, क्वेश्चन नंबर 2 का जो सही आंसर है वो डी ऑप्शन होगा। तो क्या सारे बच्चों क्वेश्चन क्लियर हुआ? एक बार क्विक मैसेज करें, एवरीवन गॉट द क्लैरिटी। मतलब मैं कह रहा था कि जो फिगर दिख रहा है वो इन चार डायग्राम में से किसका पार्ट है, किसका हिस्सा है। मतलब इस डायग्राम को एज इट इज मैं कहां रख सकता हूं? केवल डी ऑप्शन में रख सकता हूं और किसी में नहीं रख सकता। सो यस, इस क्वेश्चन का सही आंसर डी ऑप्शन होगा। Got it everyone, very nice, बहुत बढ़िया डियर। सो फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन करो डियर, समय स्टार्ट कर दिया डियर। मेरे पास यहाँ पर टोटल 5 लोग हैं जो कि एक स्टैंड लाइन में बैठे हैं और सभी के सभी यहाँ पर नॉर्थ देख रहे हैं, ठीक है। अच्छा, इस क्वेश्चन को ध्यान से रीड करो तो एक स्ट्रेट लाइन में कितने लोग बैठे हैं? सर एक स्ट्रेट लाइन में टोटल यहाँ पर 5 लोग बैठे हैं, है ना। ये स्ट्रेट लाइन हो गई और इसमें 5 लोग बैठे हैं, 1 2 3 4 और ये 5। क्लियर। अभी पांचों लोग साथ में बैठे हैं। अब पहली इंफॉर्मेशन, सभी लोग कहां देख रहे थे? नॉर्थ। अगर सभी लोग नॉर्थ देख रहे हैं, है ना, अगर सभी लोग नॉर्थ देख रहे हैं, for example everyone facing north, तो ये सबका क्या होगा? लेफ्ट होगा, और ये सबका क्या होगा? राइट होगा, क्योंकि सभी लोग कहां देख रहे हैं? नॉर्थ देख रहे हैं, तो लेफ्ट और राइट तो फिक्स हो गया, ठीक है। अच्छा, अब जो पांचवा, पांचवा मतलब नाम है फिफ्थ आदमी और दूसरा जो आदमी है वो लोग साथ में बैठे हैं। इसका मतलब ये हुआ कि फिफ्थ वाले आदमी के साथ सेकंड वाला आदमी पक्का बैठा है, डियर कंफर्म बैठा है। अच्छा, आगे बोल रहा है फिफ्थ वाले आदमी के साथ थर्ड आदमी भी बैठा है, है ना। सो पांचवा जो पर्सन का नाम है उसके साथ कंफर्म थर्ड नंबर वाला पर्सन भी बैठा है, तो ये दोनों साथ में बैठे हैं, ये दोनों साथ में बैठे हैं, मतलब पांचवें नंबर के बगल में एक तरफ सेकंड होगा और एक तरफ थर्ड होगा, पक्की बात है। आगे लिखा हुआ है फर्स्ट जो है वो एक्सट्रीम लेफ्ट हैंड में है, सो पक्की बात है फर्स्ट जो है वो एक्सट्रीम लेफ्ट हैंड में है, मतलब वो यहां आएगा 100%, है ना। अच्छा, जो सेकंड है वो second from the right end है, वन टू मतलब यहाँ कंफर्म सेकंड आएगा। अब ये बताओ सेकंड के बगल में पांचवा रखना था, अगर यहाँ पांचवा रख दिया तो पांचवें के बगल में तीसरा रखना पॉसिबल नहीं है, इसका मतलब पांचवा पक्का यहाँ पे आएगा और पांचवें के बगल में तीसरा यहाँ पे आएगा। अगर ये तीसरा यहाँ आ गया, पांचवा यहाँ आ गया, पहला और पांचवा यहाँ आ गया, तो बचा सिर्फ चौथा, वो पक्की बात है वो यहाँ पे आएगा, कंफर्म यहाँ पे आएगा। सो, अब आप बताइए कौन एक्सट्रीम राइट एंड में बैठा है? यस, फोर्थ नंबर वाला पर्सन एक्सट्रीम राइट एंड में बैठा है। यस, इस क्वेश्चन का सही आंसर सी ऑप्शन होगा। सो, क्या ये लॉजिक समझ में आया क्वेश्चन? फटाफट से बताइए, क्या सभी लोगों को ये मेथड क्लियर है? बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था, आपको यहाँ पे पांच लोग को रखना था, सभी लोग नॉर्थ देख रहे थे। पहली इंफॉर्मेशन थी कि पांचवें के बगल में दूसरा है, पांचवें के बगल में तीसरा है, पहला पक्का एक्सट्रीम लेफ्ट एंड में है, राइट से दूसरे नंबर पर सेकेंड आदमी है, तो सेकेंड के बगल में मेरा पांचवा आदमी आना चाहिए। अगर यहां पांचवा आ जाएगा तो पांचवें के बगल में तीसरा रख नहीं पाऊंगा, इसलिए पांचवा यहां रखा, पांचवें के बगल में तीसरा यहां रखा, तो बचा एक प्लेस और एक आदमी का नाम, दैट इज फोर्थ पर्सन। तो यहां पे फोर्थ पर्सन बैठेगा, तो एक्सट्रीम राइट एंड में पक्का फोर्थ आदमी है। यस, इस क्वेश्चन का सही आंसर सी ऑप्शन होगा। आई होप सारे बच्चों को क्वेश्चंस क्लियर हैं अभी तक। Clear to everyone? Very nice, बहुत बढ़िया डियर। फटाफट से एक मैथमेटिकल ऑपरेशन के ऊपर क्वेश्चन है, डू इट वेरी फास्ट, जैसा लिखा वैसे ही सॉल्व करना है डियर आपको। यहां पर मुझे किन्हीं दो साइन को इंटरचेंज करना है, उससे मेरी इक्वेशन जो होगी वो बैलेंस हो जाएगी। तो बताइए कौन से दो साइन को बदलूं मैं? अच्छा देखो, समय यहाँ पे समाप्त हो चुका है, मुझे यहाँ पर किन्हीं दो साइन को बदलना है जिससे इक्वेशन बैलेंस हो जाएगी। सो अगर मैं यहाँ पर देखूं तो 24 कभी 26 कभी 24 से डिवाइड नहीं हो पाएगा, मतलब पक्का डिवाइड को बदलना पड़ेगा। अब डिवाइड को किससे बदलें, तो देखा जाए तो अगर 6 को 27 से डिवाइड करने जाएंगे तो वो हो नहीं पाएगा, 27 को भी अगर 105 से डिवाइड करने जाएंगे तो वो भी नहीं हो पाएगा, लेकिन 24 जो है वो 6 से डिविजिबल है। तो इसका मतलब अगर हम लोग डिवाइड को प्लस की जगह रख दें और प्लस को डिवाइड की जगह रख दें तो शायद इक्वेशन बैलेंस हो जाए। तो करके देखते हैं डियर, 26 प्लस है ना, डिवाइड की जगह प्लस हो जाएगा 24 और डिवाइड प्लस की जगह डिवाइड हो जाएगा into twenty seven minus one hundred five is equal to हमें क्या चाहिए, 29 चाहिए। So according to BODMAS rule पहले क्या सॉल्व करेंगे सर, पहले डिवाइड सॉल्व करेंगे। तो 24 को चार छः से डिवाइडिंग कितनी बार में जाएगा, 4 बार में जाएगा, और फिर 4 इंटू सत्ताईस करेंगे, 4 इंटू सत्ताईस करेंगे और उसमें 105 माइनस करेंगे और ये प्लस 26 चल रहा है डियर, है ना। अब बताओ 4 इंटू सत्ताईस करेंगे, चार चार अट्ठे अट्ठाईस, दो कैरी है ना, और चार दूनी आठ और दो एक सौ आठ, ठीक है डियर। 108 माइनस 105, अगर मैं 108 में से 104 माइनस 105 माइनस करूंगा तो वो 100% 3 आएगा, तो 26 में अगर 3 जोड़ूंगा तो वो 100% 29 आएगा, और 29 बराबर 29 इक्वेशन बैलेंस हो गई। सो यस, मुझे डिवाइड और प्लस को इंटरचेंज करने से मेरी इक्वेशन बैलेंस हो जाएगी। यस, इस क्वेश्चन का सही आंसर बी ऑप्शन होना चाहिए। सिर्फ और सिर्फ डिवाइड और प्लस को बदल देने से मेरा लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बैलेंस हो जाएगा। तो यस, इस क्वेश्चन का सही आंसर बी ऑप्शन होगा। आई होप सारे बच्चों क्वेश्चन क्लियर है अभी तक, सारे क्वेश्चंस क्लियर हैं डियर। फटाफट से एक बार मैसेज करें, everything is clear till now. Yes, fourth question का सही आंसर बी ऑप्शन होगा। Got it everyone, very nice, बहुत बढ़िया डियर। सो फटाफट से बताइए इसका प्रॉपर मिरर इमेज क्या होगा, फटाफट से आंसर दो डियर, समय स्टार्ट कर दिया डियर। यस, वेरी नाइस। देखो जितने भी लोग का आंसर आ गया बहुत बढ़िया डियर। अगर मैं ध्यान से नोटिस करूं तो ये लेफ्ट से हमारा ऊपर की तरफ जा रहा है डियर, तो 100% ये राइट से जाएगा डियर। अगर डायग्राम ऐसा है, सिंपल सी बात समझ में आती है, तो जब मैं इसका मिरर इमेज बनाऊंगा तो डायग्राम कुछ ऐसा दिखाई देगा डियर, 100% ऐसा दिखाई देगा, है ना, 100%। सो यस, इस क्वेश्चन का सही आंसर सी ऑप्शन होगा। The right answer for this question is C option. Simple सी बात समझ में आती है, जो हमारा लेफ्ट में होता है वो हमारा राइट में चला जाता है और जो राइट में होता है वो लेफ्ट में चला जाता है। टॉप एंड बॉटम में कोई बदलाव नहीं आता, जो चीज ऊपर है वो चीज ऊपर ही रहेगी, बस लेफ्ट से राइट चली जाएगी और राइट से लेफ्ट चली जाएगी, है ना। तो डायग्राम अगर ऐसा बना है तो इसका मिरर इमेज ऐसा बनेगा 100%, है ना। और ये डायग्राम अगर ऐसे जुड़ा है तो इसका मिरर इमेज 100% ऐसा जुड़ा हुआ मिलेगा। So yes, B C is the correct answer for this question. Clear to everyone? Question number 5 clear है? यस, इस क्वेश्चन का सही आंसर सी ऑप्शन होगा। Got it everyone? Very nice. आगे बढ़ते हैं डियर, सिक्स क्वेश्चन फटाफट से बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। एक लाइन में टोटल हमारे पास 5 लोग बैठे हैं, सभी के सभी कहां देख रहे हैं? नॉर्थ देख रहे हैं, है ना। अब इंफॉर्मेशन पढ़िए और जल्दी से सॉल्व कीजिए डियर। अच्छा, यहाँ पे समय समाप्त हो गया। एक स्ट्रेट लाइन में कितने लोग बैठे हैं डियर? हमारे पास एक स्ट्रेट लाइन में 5 लोग बैठे हैं और सभी के सभी कहां देख रहे हैं डियर? नॉर्थ देख रहे हैं। अच्छा, ये कंफर्म है डियर, एक स्ट्रेट लाइन है उसमें टोटल 5 लोग बैठे हैं, 1 2 3 और 4 और ये 5, और सभी के सभी कहां देख रहे हैं? नॉर्थ देख रहे हैं। अच्छा, के जो है वो इमीडिएट राइट है, किसका? एल का। सो एल के राइट में इस तरफ के आएगा, पक्की बात है, क्योंकि राइट इधर हो, क्योंकि सभी लोग नॉर्थ देख रहे हैं। अगर सभी लोग नॉर्थ देखते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि इधर सबका लेफ्ट होगा और इधर सबका राइट होगा। तो के एल के तुरंत राइट में है, है ना। अच्छा, ओनली दो लोग बैठे हैं, है ना, बिटवीन एल एंड आई। अच्छा बताओ, एल और आई के बीच में सिर्फ कितने लोग बैठे हैं डियर? दो लोग बैठे हैं। सो एल और आई की पोजीशन तो कंफर्म नहीं है, बट एल और आई के बीच में सिर्फ दो ही लोग बैठे हैं। अच्छा, एम जो है वो इमीडिएट राइट है किसका? आई का, है ना डियर। अब देखो एम जो है वो इमीडिएट लेफ्ट है किसका? आई का, आई के लेफ्ट में इधर आएगा। और इमीडिएट राइट भी है किसका? इमीडिएट, सॉरी यहां पर एम जो है वो इमीडिएट राइट है आई का, मतलब आई के राइट में एम बैठा है, सॉरी आई के राइट में एम बैठा है। यस, सो आई का राइट इधर होगा, यहां पे एम बैठेगा, और एम जे के इमीडिएट लेफ्ट में है, मतलब ये तीनों ऐसे ही आने वाले हैं डियर, कंफर्म ऐसे आने वाले हैं। और मैंने कहा था एल और आई के बीच में दो लोग हैं, तो अगर मैंने एल एम जे ऐसे रख दिया, है ना, I am जे ऐसे रख दिया, I am जे ऐसे रख दिया, तो आप बताइए मुझे एल और आई के बीच में कितने आदमी थे? दो आदमी थे। तो अगर यहां आई रखा है, यहां एम रखा है, यहां जे रखा है, और दो आदमी छोड़ के अगर मैं यहां एल रखने जाता हूं तो ये कितने आदमी हो गए डियर? गिनो जरा, एक दो तीन चार पाँच छः। तो क्या छह आदमी लाइन में बैठ सकते हैं? नहीं बैठ सकते। सो आई और एल के बीच में एक आदमी, दो आदमी हैं, तो पक्की बात है यहाँ पे एल आएगा, है ना, तभी तो आई और एल के बीच में दो आदमी हो गए, एम और जे हो गए डियर हंड्रेड परसेंट। तो इधर पे एल आना चाहिए, है ना। और एल और के के बारे में क्लियरिटी है कि के के इमीडिएट लेफ्ट में एल है और एल, सिंपल सी बात है, के इमीडिएट राइट ऑफ आई है, सॉरी के जो है इमीडिएट राइट ऑफ एल है। सो एल के राइट में के बैठना चाहिए, तो एल के राइट में इस तरफ के आ जाएगा डियर, हंड्रेड परसेंट ये पांच लोग बैठ गए, तो पक्की बात है यहाँ पे आई बैठेगा, आई के बाद यहाँ एम बैठेगा, यहाँ पर जे बैठेगा, यहाँ पे एल बैठेगा और यहाँ पर के बैठेगा, पक्की बात हो गई। तो बताइए डियर, कौन आदमी मिडिल पोजीशन पे बैठा है लाइन के? सो लाइन के मिडिल पोजीशन पे जे बैठा है। यस, इस क्वेश्चन का सही आंसर ए ऑप्शन होना चाहिए। यस, क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो सही आंसर है वो ए ऑप्शन होगा। क्या सभी बच्चों को ये लॉजिक या मेथड ये क्लियर है? बताइए, क्या लाइन में ऐसे आप लोग बैठा पाएंगे? मेरी अप्रोच देखें, एल और आई के बीच में दो आदमी थे, तो I am जे कंफर्म है, तो आई और एल के बीच में दो आदमी, ये सिचुएशन हो सकती है, ये सिचुएशन हो सकती है, इसमें छह लोग हो गए और दिए तो पांच ही लोग हैं, मतलब ये सिचुएशन गलत है और ये वाली सिचुएशन हंड्रेड परसेंट सही है। और एल, एल के राइट में के बैठा है, कंफर्म दिया हुआ, तो ये ऐसे ही सिटिंग अरेंजमेंट बनेगा। Clear to everyone? तो बस सिंपल सा क्वेश्चन था, मिडिल पोजीशन पे कौन है? यस, जे है। क्लियर है? Got it everyone? Good, okay. फटाफट से बताइए इसका प्रॉपर फिगर कंप्लीशन क्या होगा, मतलब जो आपके सामने तीन आकृति दी हैं उन्हीं से मिलता जुलता एक कंप्लीट फिगर को कंप्लीट करने वाला ऑप्शन है, वो आप मुझे बताएं। फटाफट से बताइए, समय स्टार्ट कर दिया डियर।
अच्छा देखो, मुझे ये फिगर कंप्लीट करना है तो मुझे एक चीज़ समझ में आती है, मुझे अगर ये फिगर कंप्लीट करना है तो मुझे एक चीज़ समझ में आती है कि आपको ऐसे जरूर सोचना पड़ेगा कि एक तरीके से ये पक्का बनेगा डियर, और ट्रायंगल का जो डाउन फेस है वो ऐसा होगा, और अगर मैं ध्यान से नोटिस करूं तो जैसा ऊपर बना वैसे नीचे बनेगा और जैसा इधर बना है वैसा ही इधर भी बनेगा। सो 100% ये आपका सही आंसर है। और ये कौन से ऑप्शन में है? 100% ये वाला जो ऑप्शन है वो बी ऑप्शन है। यस, इस क्वेश्चन का सही आंसर बी ऑप्शन होना चाहिए। सो, क्या सभी बच्चों क्वेश्चन क्लियर है? ये बहुत प्यारा और सिंपल सा फिगर कंप्लीशन के ऊपर क्वेश्चन था। तो क्या ऐसे क्वेश्चन हम लोग एग्जामिनेशन हॉल में सेकंड्स के अंदर कर सकते हैं? बस एनालिसिस है यहाँ पर इंपॉर्टेंट। अगर किसी को एनालिसिस करने आ गई तो हम कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पे सिमेट्री लगेगा, जैसा टॉप है वैसा ही बॉटम बनेगा, जैसा राइट है लेफ्ट है वैसा ही राइट बनेगा। सो कनेक्शन देखना है डियर आपको, समझ में आया? गुड, बहुत बढ़िया डियर। ओके, फटाफट से आगे बढ़ते हैं। एक बहुत बेहतरीन सीरीज का क्वेश्चन है, फटाफट से इसको सॉल्व करो डियर। समय स्टार्ट कर दिया डियर। अच्छा, समय समाप्त हुआ। अगर मैं 16 और 23 को देखूं तो कितने का अंतर है? 16 में अगर मैं 7 जोड़ूंगा तो मेरा तेरह आएगा, 23 आएगा। 23 में अगर मैं 8 जोड़ूंगा तो 31 आएगा। 31 में अगर 9 जोड़ूंगा तो 40 आएगा, और 40 में अगर 10 जोड़ूंगा तो 50 आएगा। तो 7 8 9 10 चल रहा है, तो 100% यहाँ पर हमें 11 जोड़ना चाहिए। तो 50 प्लस 11 जोड़ेंगे तो 100% यहाँ पर 61 आएगा। यस, इस क्वेश्चन का सही आंसर सी ऑप्शन होगा। तो 61 is the correct answer. So question number eight का सही आंसर सी ऑप्शन होगा। लॉजिक समझ में आया, बड़ा सिंपल सा सीरीज था। पहले 7 जोड़ा, फिर 8 जोड़ा, फिर 9 जोड़ा, फिर 10 जोड़ा, अब 11 जोड़ेंगे। क्लियर हुई बात, समझ में आई सारी बातें? गुड, बहुत बढ़िया। फटाफट से ये बहुत प्यारा सा एनालॉजी के ऊपर क्वेश्चन है, फटाफट से सॉल्व करें। हमारे पास जी एम के है ना, G M P, sorry G M P को मैंने आई के एस लिखा है, ठीक है। सो अब आप मुझे बताइए एफ ओ एल को क्या लिखेंगे डियर?
अच्छा, समय यहाँ पे समाप्त हो गया डियर, ध्यान से देखो। अगर आपको प्लेस वैल्यू याद है तो क्वेश्चन बड़ा आसान है। ये 7 है, ये 13 है और ये 16 है। अगर मैं ध्यान से देखूं तो ये 9 है, है ना, ये 11 है और ये हमारा 19 है। दिस इज डेफिनेटली 19। अगर ध्यान से नोटिस करो तो 7 में 2 जोड़ेंगे तो 9 आएगा, है ना, 13 में अगर 2 घटाएंगे तो 11 आएगा, और अगर 16 में 3 ऐड करेंगे तो 19 आएगा। तो plus two minus two plus three, है ना, तो ये भी प्लस टू होगा। सो एफ प्लस टू करेंगे तो एच आएगा, ये माइनस टू होगा तो ये एम आएगा, और ये प्लस थ्री होगा, सो बारह तीन पंद्रह मतलब दो होगा। So yes, H M O is the right answer. अब बताइए ये कौन से ऑप्शन में लिखा हुआ है? H M O, yes C option में लिखा है। यस, इस क्वेश्चन का सही आंसर सी ऑप्शन होगा। सो क्वेश्चन नंबर 9 का जो सही आंसर है वो सी ऑप्शन होगा। तो क्या सारे बच्चों क्वेश्चन क्लियरिटी है? एक बार क्विक मैसेज करें, एवरीवन गॉट द क्लैरिटी। बड़ा सिंपल सा लॉजिक था। फर्स्ट लेटर में प्लस टू किया, सेकंड लेटर में माइनस टू किया और थर्ड लेटर में प्लस थ्री किया। So plus two minus two plus three, अगर आगे चौथा लेटर होता तो माइनस थ्री होता, फिर अगर पांचवा होता तो प्लस फोर होता, छठा होता तो माइनस फोर होता। तो ऐसे ही कल चलता जाएगा, एक प्लस एक माइनस एक प्लस एक माइनस, और इंक्रीज हो रहा है। 2 के बाद 3 आ रहा है, 3 के बाद 4 आएगा, 4 के बाद 5 आएगा। Got it everyone? So yes, इस क्वेश्चन का सही आंसर सी ऑप्शन होगा। क्वेश्चन नंबर 9 का सही आंसर सी ऑप्शन है। Got it everyone? Very nice, बहुत बढ़िया डियर। सो फटाफट से जाइए, इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। समय स्टार्ट कर दिया डियर। अच्छा देखो, बड़ा प्यारा सीरीज, सीरीज के ऊपर क्वेश्चन है। अगर मैं ध्यान से नोटिस करूं तो हुआ क्या है, पहले हमने इन दोनों को इंटरचेंज कर दिया और इन दोनों को इंटरचेंज कर दिया, है ना। तो ये वाला जो डायग्राम था वो नीचे चला गया, रिवर्स हो गया। ये डायग्राम जो था वो ऊपर चला गया, रिवर्स हो गया। ऐसे ये भी नीचे है तो ऊपर चला जाएगा, ये ऊपर है तो नीचे आ जाएगा। सो ये हमारा चेंज 1 था, ठीक है। अब चेंज 2 में क्या हुआ डियर, ध्यान से अगर नोटिस करें, बहुत सिंपल सा लॉजिक है डियर कि ये वाला जो डायग्राम है ना, बाय सिंपल सी बात समझना, ये जो 3 है ना वो इस तरफ आ गया और ये लास्ट वाला इधर चला गया। क्लियर डियर? अब देखो ये एरो ऐसे आया, ये, ये वाला साइन ऐसे आया, ये मतलब इनके साइन में ऊपर नीचे नहीं हुआ। अब लास्ट के 3 पहले आ गए और आखिरी वाला पहले लास्ट में चला, पहला नंबर वाला आखिरी में चला गया। फिर इसमें क्या हो रहा है डियर, ध्यान से नोटिस करो। तो फिर इसमें हम लोगों ने इन दोनों को इंटरचेंज किया फिर से, और इन दोनों को इंटरचेंज किया और रिवर्स कर दिया, उल्टा कर दिया। तो ये साइन नीचे जाएगा, नीचे आ जाएगा, ये ट्रायंगल ऊपर जाएगा, ऊपर की तरफ हो जाएगा। ऐसे ये एरो हमारा ऊपर की तरफ हो जाएगा और ये वाला डायग्राम यहाँ आ जाएगा। तो ये प्रोसेस चलती रहेगी डियर, है ना। तो ये चेंज हमारा ए था, ये चेंज हमारा बी था, ये चेंज हमारा, ध्यान से नोटिस करो, ये चेंज हमारा ए था, ये वाला चेंज हमारा बी था और ये वाला चेंज हमारा वापस से ए है। तो ये ए चेंज हो गया, ये बी चेंज हो गया और ये सी चेंज हो गया। ठीक है डियर, वापस से सॉरी ए आ गया, वापस से क्या आ गया हमारा, ए आ गया। फटाफट से बताइए वापस से क्या आ गया डियर हमारा, ए आ गया। बात समझ में आई कि आपको? जल्दी से बताइए डियर मुझे। तो ये चेंज हमारा ए था, ये चेंज हमारा बी था और वापस से हमारा ए चेंज आ गया। अगर मैं ध्यान से नोटिस करूं तो ये वापस से क्या आ गया, ए आ गया। समझ में आया? ये ए आया, ये बी आया, तो ये वापस से ए आया और वापस से फिर बी जाएगा और फिर वापस से ए आ जाएगा। तो अब हम वापस से ए चेंज करेंगे। ए चेंज का मतलब है ना, ए चेंज का मतलब ये दोनों उल्टे हो जाएंगे, तो ये वाला डायग्राम ऊपर चला जाएगा और ये डायग्राम हमारा ऐसे नीचे आ जाएगा। ये ट्रायंगल हमारा नीचे की तरफ यहाँ पे आ जाएगा, ऐसे पॉइंट करेगा, और ये डायग्राम हमारा ऊपर की तरफ ऐसे पॉइंट करेगा, हंड्रेड परसेंट। तो ये सही आंसर है। तो बताइए कौन से ऑप्शन में दिख रहा है डियर आपको? अगर ध्यान से नोटिस करो तो ये कौन से ऑप्शन में दिख रहा है? यस, ये मुझे सी ऑप्शन में दिख रहा है। सो यस, क्वेश्चन नंबर टेन का जो सही आंसर होगा वो सी ऑप्शन होगा। गॉट इट एवरीवन? क्या सभी लोगों का ये क्वेश्चन क्लियर हुआ? बड़ा सिंपल सा लॉजिक था। इन दोनों को इंटरचेंज किया, इन दोनों को इंटरचेंज किया, फिर यहां पर बी चेंज आया, है ना, मतलब लास्ट के तीन पहले आ गए, फर्स्ट वाला लास्ट में चला गया, फिर ए चेंज किया, इन दोनों को चेंज किया, इन दोनों को इंटरचेंज किया, और फिर चौथे चेंज बी चेंज में पहला वाला आखिरी में चला गया और शुरुआत के जो आखिरी के जो तीन थे वो पहले आ गए, ऐसे आ गए। क्लियर आइडिया? फिर वापस से ए चेंज होगा, मतलब ये दोनों इंटरचेंज होंगे, ये दोनों इंटरचेंज होंगे। गॉट इट एवरीवन? क्या सारे लोगों को क्वेश्चन क्लियर है डियर? अभी तक सारे क्वेश्चन क्लियर हुए? समझ में आ रहा है? गुड, वेरी नाइस, बहुत बढ़िया डियर, वेरी गुड। सो ये रहा नेक्स्ट क्वेश्चन, फटाफट से इसको सॉल्व करें डियर। फटाफट से ये क्वेश्चन करो डियर, टाइमर मैंने स्टार्ट कर दिया डियर, फटाफट से सॉल्व करो। आपके पास एक सीरीज लिखी हुई है, उसमें कुछ लेटर्स लिखे हैं और अगला लेटर क्या होगा ये मैं आपसे पूछ रहा हूं। देखो ऐसे लेट, ऐसे क्वेश्चन करते समय लेटर्स की प्लेस वैल्यू लिख लो, बहुत जल्दी क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। जैसे अगर मैं बात करता हूं यहाँ पर इसकी प्लेस वैल्यू क्या है, पांच है, हंड्रेड परसेंट पांच है, आपको मालूम है प्लेस वैल्यू। बताइए इसकी पांच है, इसका आठ प्लेस वैल्यू है, इसका ग्यारह है, इसका फोर्टीन है, इसका सेवनटीन है। तो अगर आप ध्यान से नोटिस कर रहे हो तो आप देख पा रहे होंगे पांच में तीन जोड़ेंगे तो हमारा क्या आएगा, आठ आएगा। आठ में तीन जोड़ेंगे तो ग्यारह आएगा, ग्यारह में तीन जोड़ेंगे तो चौदह आएगा, चौदह में तीन जोड़ेंगे तो 17 आएगा। तो अब 17 में 3 जोड़ेंगे, 17 और 3 जोड़ने का मतलब हुआ 20, 20 का मतलब होता है टी। सो यस एब्सोल्युटली जो नेक्स्ट लेटर होगा वो टी होगा। यस क्वेश्चन नंबर 10 का सही आंसर बी ऑप्शन होगा। सो आई होप सारे बच्चों क्वेश्चंस क्लियर है डियर। फटाफट से बताइए क्वेश्चन नंबर 11 का जो सही आंसर है वो बी है, सॉरी ये क्वेश्चन नंबर 11 है और उसका सही आंसर बी होगा। गॉट इट एवरीवन? क्या सारे बच्चों क्वेश्चन क्लियर हैं अभी तक, सारी बातें समझ में आई? क्या लॉजिक था यहाँ पर? लेटर्स की प्लेस वैल्यू में तीन तीन आगे बढ़ते जा रहे हैं डियर, मतलब तीन अगला थर्ड लेटर लिख रहे हैं डियर हर लेटर के बाद। ई के बाद अगला थर्ड लेटर एच है, एच के बाद अगला थर्ड लेटर के है, के के बाद एन है, एन के बाद क्यू है, तो क्यू के बाद टी होगा। उसी लॉजिक से, उसी मेथड से। क्लियर है? Got it? Good, very nice, बहुत बढ़िया डियर। सो आगे बढ़ते हैं डियर, फटाफट से इस क्वेश्चन को सॉल्व करो डियर। समय स्टार्ट कर दिया डियर। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, ये फिगर सीरीज का क्वेश्चन है। यहाँ पर एक सीरीज चल रही है, हर बॉक्स में अपना अलग लॉजिक है, वो आपको सोचना है, ठीक है डियर। अगर मैं आपसे बात करूं इस डायग्राम की, ठीक है डियर, तो इस डायग्राम और इस डायग्राम को देखना ध्यान से, तो ये लेफ्ट की तरफ था, फिर राइट की तरफ था, फिर लेफ्ट की तरफ था, फिर राइट की तरफ था, अब वापस से लेफ्ट की तरफ जाएगा, कभी ऊपर या नीचे तो नहीं होगा, ये गलत है डियर, है ना। अब ये कंफर्म लेफ्ट की साइड होगा, यहां पर राइट के साइड दिख रहा है डियर, ये गलत हो जाएगा। सो यस, इस क्वेश्चन का जो सही और डेफिनेट आंसर है वो सी होगा। बाकी मुझे कुछ और चेक करने की जरूरत नहीं है, बट आप चेक कर लीजिए डियर। जैसे इस सर्किल के अंदर एक लाइन थी, इस सर्किल के अंदर, इस, आ, इस ट्रायंगल के अंदर दो लाइन हो गई। अब ये सर्किल था, फिर ट्रायंगल हो गया तीन साइड का बाहर, ठीक है डियर, फिर बाहर चार साइड का हो गया, फिर बाहर पांच साइड का हो गया, तो अब बाहर छह साइड का होगा। देखो जरा, ये बाहर छह साइड का है और अंदर ये एक लाइन थी, फिर दो लाइन हो गई, फिर, फिर तीन लाइन का एक ट्रायंगल बन गया, फिर चार लाइन का बन गया स्क्वायर, तो अब पांच लाइन का बन जाएगा पेंटागन, हंड्रेड परसेंट बन रहा है। अच्छा, इसमें ये तीन एरो तीन डॉट, फिर एक एरो डॉट गायब हो गया, फिर एक एरो गायब हो गया, फिर एक डॉट गायब हो गया, अब वापस से एक एरो गायब हो जाएगा डियर, हंड्रेड परसेंट एक एरो और एक डॉट बचेगा। अच्छा, ये डायग्राम ऐसा था पहले, ध्यान से देखो जरा, ये डायग्राम पहले ऐसा था, अब ये डायग्राम घूमकर ऐसा हो गया, मतलब 45 डिग्री घूम गया, फिर घूमकर ऐसा हो गया, 45 डिग्री और घूम गया, देखो जरा ध्यान से, फिर ये घूमकर डियर 100% ऐसा हो जाएगा और फिर ये घूमकर फाइनली ऐसा हो जाएगा 100%। This is your the right answer. Yes, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो डी ऑप्शन होगा। हर एक एलिमेंट का मूवमेंट मैंने आपको समझाया, क्या वो मोमेंट या वो तरीका, वो लॉजिक आपको क्लियर है? वैसे तो मेरा आंसर एक ही डायग्राम से आ गया था, बट मैं आपको हर एलिमेंट का मूवमेंट इसलिए समझा रहा था ताकि आपको क्लैरिटी मिल जाए। तो क्या आपको वो क्लैरिटी मिल गई? एक बार मुझे फटाफट से कमेंट करें। यहाँ पे हर एक डायग्राम का, हर एक बॉक्स का अपना अलग एक लॉजिक है, वो आपको क्रैक करना था। समझ में आया क्या? So yes, C is the only option जहां पर सारी लॉजिक्स फॉलो हो रहे हैं। क्लियर है? गॉट इट? गुड, बहुत बढ़िया डियर। सो आगे बढ़ते हैं डियर, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर 13। फटाफट से बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा, है ना। जैसे टाइमर स्टार्ट कर दिया डियर मैंने, जैसे यहां पर ई आर ए को, ई आर ए को मैंने ई टी ए लिखा है, ठीक है, क्लियर है। और ऑनेस्ट को मैंने, ऑनेस्ट को मैंने ये लिखा है, ठीक है डियर, ठीक है डियर। तो अब आप बताइए जी आर ए I N का क्या मतलब होगा, जल्दी से बताओ डियर, फटाफट से बताइए, समय समाप्त होने वाला है डियर। अच्छा, समय समाप्त हो गया। अगर मैं ध्यान से नोटिस करूं तो वॉवेल के साथ मैंने कोई चेंज नहीं किया, वॉवेल जितने थे उनको वैसे ही लिख दिया, वॉवेल में कोई बदलाव नहीं आया, वॉवेल में नो चेंज, क्लियर। लेकिन कॉन्सोनेंट में प्लस टू कर दिया, आर प्लस टू टी होता है, सो जी प्लस टू करेंगे तो हमारा डेफिनेटली आई आएगा, आर प्लस टू करेंगे तो एब्सोल्युटली टी आएगा, और एन प्लस टू करेंगे तो पी आएगा। So yes, I T A I P is your, is your right answer. Yes, हम लोग इस क्वेश्चन में डी ऑप्शन के साथ जाएंगे। लॉजिक क्या है, वॉवेल में कोई चेंज नहीं हो रहा है, वॉवेल को एज इट इज लिख रहा हूं बट कॉन्सोनेंट में प्लस टू कर रहा हूं। सो यस, इस क्वेश्चन का सही आंसर डी ऑप्शन होगा। आई होप सारे बच्चों क्लियर है। क्वेश्चन नंबर 13 का सही आंसर डी ऑप्शन है। Got it everyone? Very nice, बहुत बढ़िया। सो आगे बढ़ते हैं, फटाफट से इस क्वेश्चन को सॉल्व करो डियर। बहुत प्यारा कोडिंग डिकोडिंग क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। जैसे वाटर को मैंने क्या लिखा है डियर, ध्यान से देखो जरा, water W A T E R, ठीक है। वाटर को मैंने यहां पे लिखा है R E R E T A W, ठीक है। सो इसी तरीके से मैं अब आपसे लवली वर्ड का कोड पूछ रहा हूं, फटाफट से बताओ। ओके, समय यहां पे समाप्त हुआ डियर। अगर ध्यान से नोटिस करोगे तो लॉजिक समझ में आ जाएगा। इनको क्रॉस कर दिया, क्या कर दिया, इनको क्रॉस कर दिया, उल्टा कर दिया। तो यहां भी उल्टा कर देंगे तो पहले वाई आएगा, फिर एल आएगा, फिर ई आएगा, फिर वी आएगा, फिर ओ आएगा, फिर एल आएगा। So absolutely Y L E V O L. Yes, इस क्वेश्चन का सही आंसर बी ऑप्शन होगा। सो क्वेश्चन नंबर 14 का सही आंसर बी ऑप्शन है। लॉजिक समझ में आया, लेटर्स को रिवर्स में लिख दिया, मतलब पहला वाला आखिरी में चला गया और आखिरी वाला पहले में आ गया। गॉट इट एवरीवन? क्या सभी को लॉजिक समझ में आया? Good, okay. So yes, question number 14 का सही आंसर बी ऑप्शन होगा। आई होप सभी को क्लियर हो गया ये सारी बातें अभी तक। Clear to everyone? Good, okay. आगे बढ़ते हैं डियर, क्वेश्चन नंबर 15 फटाफट से बताइए यहां पर इस सीरीज में अगला टर्म क्या होगा, फटाफट से बताओ।
अगर ध्यान से नोटिस करोगे तो 31 का डबल करोगे तो 62 आएगा और 62 में अगर 3 ऐड करोगे तो 65 आएगा, 65 का 4 गुना करोगे तो 260 आएगा और 260 में अगर 5 ऐड करोगे तो 265 आएगा। तो ऐसे ही 265 में हम लोग 6 का गुना करेंगे। सो 265 गुणे 6 है ना, 265 में अगर 6 का गुना करेंगे तो 5 छक्का 30 हो जाएगा, है ना, 3 कैरी हो जाएगा, फिर 6 छक्का 36 और 3 है ना 39 हो जाएगा, 3 कैरी हो जाएगा, 6 दूनी 12 और 3, 12 और 3 15 हो जाएगा। तो यस, इस क्वेश्चन का सही आंसर 1590 होगा। यस, हम लोग डी ऑप्शन के साथ जाएंगे। क्लियर टू एवरीवन? फटाफट से बताइए, कोई डाउट तो नहीं किसी को? यस, इस क्वेश्चन का सही आंसर डी ऑप्शन होगा। गॉट इट एवरीवन? फटाफट से बताइए, क्लियर हो गया? Clear to everyone? Very nice, बहुत बढ़िया डियर। सो आगे बढ़ते हैं डियर, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। फटाफट से बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। समय स्टार्ट कर दिया डियर। अच्छा, समय यहाँ पे समाप्त हुआ। जैसे एक कोडिंग के हिसाब से टीम एक वर्ड है, टी ई ए एम, ठीक है, और उस वर्ड का जो कोड लिखा है वो मैंने 41 लिखा है, ठीक है डियर। अब कैसे लिखा है डियर, तो लेटर्स की प्लेस वैल्यू याद है डियर आपको, टी का 20 होता है, ई का 5 होता है, ए का 1 होता है और एम का 13 होता है। अगर मैं इनको जोड़ूंगा तो जोड़ने पर ये 39 आएगा, तो जो भी वैल्यू आई उसमें 2 एक्स्ट्रा ऐड कर दें तो ये 41 बन जाएगा। दिस इज अ लॉजिक, है ना। इसी लॉजिक के हिसाब से मुझे ग्रो वर्ड को कोड करना है। सो जी आर ओ डब्ल्यू को, जी का 7 है, आर का 18 है, ओ का 15 है और डब्ल्यू का 23 है, तो इन्हें ऐड कर दिया जाए। जल्दी से ऐड कर देते हैं डियर। तो 7 और 18 25, 25 और 15, जल्दी बताओ, 25 और 15, 25 और 15 40, 40 और 23, है ना, 63। और 63 में अगर 2 एक्स्ट्रा ऐड कर दूं तो 65 होगा। यस, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो 65 है। क्वेश्चन नंबर ये 16 का जो सही आंसर है वो 65 होगा। C is a correct answer. Logic क्या है, लेटर्स की प्लेस वैल्यू ऐड करने के बाद उसमें मैंने एडिशनल दो ऐड किया है। क्लियर टू एवरीवन? फटाफट बताइए। यस, इस क्वेश्चन का सही आंसर सी ऑप्शन होगा। Got it everyone? Very nice, बहुत बढ़िया डियर। सो आगे बढ़ते हैं डियर, फटाफट से बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। यहां पर दो साइन को इन, मतलब प्लस को और माइनस को इंटरचेंज करना है और इनटू और डिवाइड को इंटरचेंज करना है। ये डिवाइड का साइन है, ये डिवाइड का साइन है। सो डिवाइड को इनटू के साथ चेंज करना है और प्लस को माइनस के साथ चेंज करना है। फटाफट से बताइए आंसर क्या होगा। अच्छा, समय यहाँ पे समाप्त हो गया। मुझे इनटू और डिवाइड को चेंज करना है, तो इन दोनों को चेंज करूंगा मैं, है ना, और इन दोनों को चेंज करूंगा प्लस और माइनस को। तो यहाँ पे फाइव प्लस थ्री हो जाएगा डियर, और ये डिवाइड की जगह इनटू हो जाएगा डियर, और ये प्लस की जगह माइनस हो जाएगा, और ये इनटू की जगह डिवाइड हो जाएगा। So according to BODMAS rule पहले क्या सॉल्व करेंगे, पहले हम लोग डिवाइड सॉल्व करेंगे। सो छः को तीन से डिवाइड करेंगे तो तीन दो आएगा डियर, छः को अगर तीन से डिवाइड करेंगे तो दो आएगा डियर, तो ये कंफर्म दो आएगा यहाँ पर, है ना, हंड्रेड परसेंट। और जब तीन को चार से मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह आएगा, तो बारह माइनस दो है और ये प्लस पाँच है, तो बारह माइनस दो हमारा कितना आ जाएगा, फटाफट से बताइए। देखो सिंपल सा लॉजिक है डियर, इसमें कुछ भी काम का कोई बड़ी बात नहीं है डियर। देखो पाँच प्लस है ना सात इंटू तीन इंटू चार बारह हो जाएगा डियर ये, है ना। आगे बात करेंगे ये माइनस, ठीक है डियर, सॉरी ये डिवाइड बाय टू लिखा है डियर, सॉरी इट्स माई मिस्टेक, ये डिवाइड बाय टू लिखा है, हो सकता है कि मैंने आंसर को डायरेक्ट लिख दिया, है ना। तो छः को दो से डिवाइड करेंगे तो तीन आएगा, है ना। अब बताओ बार पाँच और बारह, बारह माइनस तीन करेंगे तो नौ आएगा, नौ में पाँच जोड़ेंगे या फिर बारह में बारह में पाँच जोड़ लेते हैं सत्रह हो जाएगा, सत्रह में तीन घटाएंगे तो चौदह बनेगा। यस, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो बी ऑप्शन होगा। Got it everyone? <clears throat> क्या सभी लोगों को क्वेश्चन क्लियर है डियर? फटाफट से मैसेज करें। Everything is clear till now? समझ में आया अभी तक सारे क्वेश्चंस? बहुत शानदार क्वेश्चंस हैं और ऐसे ही क्वेश्चंस आपके पेपर में आपको देखने को मिलेंगे। सो, अगर आपने प्रैक्टिस की है तो बेहतर रिजल्ट आपको मिलेगा। फटाफट से बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या होगा। समय स्टार्ट कर दिया डियर। सेवन का रिलेशन 294 से है तो नाइन का रिलेशन किससे होगा?
अच्छा, यहाँ पे समय समाप्त हो चुका है डियर। अगर मैं सेवन और 294 की बात करता हूं तो क्या रिश्ता है, सेवन और 294 में रिलेशन है। सेवन के क्यूब में सेवन का स्क्वायर माइनस कर रहे हैं, मतलब 343 में अगर मैं 49 माइनस करूंगा तो 100% ये 294 होगा। सो, इसी लॉजिक के हिसाब से 9 के क्यूब में अगर मैं 9 का स्क्वायर माइनस कर देता हूं, सो 9 का क्यूब होता है 729 और अगर मैंने उसमें इक्यासी माइनस कर दिया तो 100% ये 648 बनेगा। यस, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर है वो यही ऑप्शन होगा। फर्स्ट नंबर के क्यूब में फर्स्ट नंबर का स्क्वायर माइनस करेंगे तो सेकेंड नंबर आएगा। फर्स्ट नंबर के क्यूब में अगर फर्स्ट नंबर का स्क्वायर ही माइनस करेंगे तो सेकेंड नंबर आएगा। That is a logic. Clear to everyone? Got it everyone? Good. फटाफट से आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट से बताओ, यहां पर इस क्वेश्चन में फिगर सीरीज में अगला टर्म क्या आना चाहिए? अच्छा, ध्यान से अगर नोटिस करो तो ये जो सर्किल है ना डियर, पहले ये अंदर के साइड था, ध्यान से नोटिस करो, पहले अंदर के साइड था, फिर बाहर के साइड आया, फिर अंदर के साइड आया, फिर बाहर के साइड आया। अब देखो ये मूव कैसे हुआ, यहां से उठ के यहां गया मतलब एक पॉइंट गया, फिर यहां से उठ के डियर वो कहाँ गया, डियर यहां गया, एक ही पॉइंट जा रहा है डियर, फिर यहां से उठ के डियर यहां जा रहा है, एक ही पॉइंट जा रहा है। अब यहां से उठ के डियर वो यहां जाएगा और 100% अंदर की तरफ बनेगा। अब यहां अंदर की तरफ बन रहा है, यहां अंदर की तरफ बन रहा है, यहां अंदर की तरफ बन रहा है, यहां नहीं बन रहा, बी गलत हो जाएगा। अच्छा, इस लाइन की बात करते हैं तो ये लाइन पहले यहां थी, यहां से उठ के यहां गई, मतलब एक पहले इस, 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 एक, एक तरीके से स्टैंडिंग लाइन थी, है ना डियर। आपको समझना पड़ेगा, पहले ये इस लाइन से जुड़ी हुई थी, फिर इसके वर्टिकल में हो गई, फिर जुड़ी हुई है, फिर वर्टिकल में हो रही है, समझ में आ रहा है। अब यहां से उठकर वो यहां गया, मतलब एक पॉइंट गया, फिर यहां से उठकर डियर वो यहां गया, मतलब दो पॉइंट गया, एक और दो, फिर यहां से उठ के डियर वो यहां गया, एक दो तीन पॉइंट गया। अब यहां से उठ के डियर चार पॉइंट जाएगा, एक दो तीन चार, हंड्रेड परसेंट वो ऐसा बनेगा। Yes, this is the right answer, ऐसा ही बनना चाहिए, है ना। एक स्टैंडिंग एक तरीके से डियर ऐसी लाइन नहीं होगी, सॉरी एक ऐसी लाइन नहीं होगी, वो हंड्रेड परसेंट इससे चिपकी हुई लाइन होगी। Clear dear? सो यस, वो इस तरह की लाइन बनेगी हंड्रेड परसेंट। तो देखो जरा कहाँ बन रहा है डियर, इसमें तो नहीं बन रहा डियर, यहाँ बन रहा है डियर, गलत है डियर, है ना। इसमें एक इस तरह खड़ी लाइन बन रही है डियर, गलत हो जाएगी। सो यस, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो ए ऑप्शन होगा। गॉट इट एवरीवन? क्या सभी को क्वेश्चन समझ में आया? यस, क्वेश्चन नंबर 19 का सही आंसर ए ऑप्शन होगा। Got it everyone?
वेरी नाइस, बहुत बढ़िया dear, very good dear, keep it up. फटाफट से इस क्वेश्चन का आंसर दो डियर, समय स्टार्ट कर दिया डियर, बहुत शानदार क्वेश्चन है डियर ये, फटाफट से ट्राई करो डियर। 21, 29 और 20 में एक रिलेशन है, वो देखो जरा, 21, 29 और 20 में एक रिलेशन है, वो आप देखिए। अच्छा, यहाँ पे समय समाप्त हुआ। अगर यहाँ पर 21, 29 और 20 की बात करते हैं तो क्या रिलेशन है, तो इस ये ट्रिपलेट है, मतलब 21 का स्क्वायर और 20 का स्क्वायर, फर्स्ट नंबर का स्क्वायर और सेकंड थर्ड नंबर का स्क्वायर का अंडर रूट करूंगा तो मेरा सेकंड नंबर 29 आएगा, है ना डियर। तो 20 का स्क्वायर कितना होता है, 441, है ना डियर, और सॉरी 21 का स्क्वायर 441 और 20 का स्क्वायर 400, जोड़ेंगे डियर तो ये कितना आएगा 841, और 841 किसका स्क्वायर रूट होता है, यस 29 का होता है, बिल्कुल मैच हो रहा है। सो ऐसा ही कौन सा ऑप्शन है, यस ए ऑप्शन मैच कर रहा है। जैसे 8 का स्क्वायर और फर्स्ट नंबर का स्क्वायर और लास्ट नंबर 15 का स्क्वायर का अंडर रूट करेंगे 17 आएगा। जैसे 8 का स्क्वायर 64 होता है और 15 का स्क्वायर 225 होता है, अगर इनको ऐड करेंगे तो 279 बनेगा, है ना डियर, two seventy, two eighty nine बनेगा, और 289 किसका स्क्वायर होता है, 17 का, तो यस यहां पर 17 है, yes A is a correct answer. Got it everyone. मतलब ये ट्रिपलेट है, मतलब पहला नंबर और तीसरे नंबर का स्क्वायर करके उसका स्क्वायर रूट निकालेंगे तो सेकंड नंबर आएगा। गॉट इट एवरीवन। क्या लॉजिक सभी को समझ में आया? फटाफट से मैसेज करो, एवरीवन गॉट द क्लैरिटी, कोई डाउट नहीं, कोई संशय नहीं, एक बार क्विक मैसेज करें। Clear to everyone, got it? चलिए बहुत बढ़िया आइडिया। सो मेरे पास कुछ क्वेश्चंस हैं आपके होमवर्क के लिए, आपको ये क्वेश्चंस जरूर सॉल्व करने हैं और मुझे होमवर्क आपको कमेंट बॉक्स में आंसर देना है क्लास कंप्लीट होने के बाद। सभी लोगों से ये निवेदन है, सभी लोग जरूर सॉल्व करेंगे। सो टेक अ स्क्रीनशॉट या फिर ये क्वेश्चन हमारे वीडियो में अवेलेबल रहेगा, आप वीडियो को पॉज कीजिएगा और जरूर सारे क्वेश्चंस करिएगा। सो ये पहला क्वेश्चन है for your homework, first question. Second question for your homework. आज हमने ये सारे टाइप के क्वेश्चन डिस्कस किए हैं, तो मैं चाहता कि 5 क्वेश्चन आपको एज अ प्रैक्टिस दूं ताकि आप बेहतर अपने आप को समझ सकें कि आज के सेशन के बाद आपको क्या बेनिफिट मिल रहा है, है ना। तो सेकंड क्वेश्चन हो गया। थर्ड क्वेश्चन, बहुत प्यारा सा कोडिंग के ऊपर क्वेश्चन है डियर। फोर्थ क्वेश्चन, मिरर इमेज के ऊपर एक क्वेश्चन है डियर। आज मिरर इमेज में हमने डिस्कस किए डियर क्लास में, है ना, बहुत बढ़िया। ये रहा लास्ट क्वेश्चन और इन सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। ये आज की क्लास का बेस्ट क्वेश्चन है, इसका जो भी आंसर देगा बहुत बेहतरीन होगा डियर वो स्टूडेंट, बहुत बढ़िया dear. So keep it up dear, हम लोग ऐसे ही मिलते रहेंगे और भी कंटिन्यू क्लासेस होंगी आगे, तो मिलते हैं डियर आपसे नेक्स्ट सेशन में। Thank you, it's my great pleasure to teach all of you dear. Take care, thank you dear.